राधा अष्टमी व्रत कैसे रखा जाता है, क्या है इस व्रत को रखने के नियम, आज आपको सब बता रही हूँ। श्री कृष्ण भक्ति के अवतार देवर्षि नारद ने एक बार भगवान सदाशिव के श्री चरणों में प्रणाम करके पूछा, श्री राधा देवी लक्ष्मी है, देव पत्नी, महालक्ष्मी सरस्वती, अंतरंग विद्या, वैष्णवी, प्रकृति, वेद कन्या, मुनि कन्या आदि में से कौन है? इस प्रश्न के उत्तर में भगवान ने कहा, किसी एक की बात क्या कहें, कोटि कोटि महालक्ष्मी भी उनके चरण कमलों की शोभा के सामने नहीं ठहर सकती। इसलिए श्री राधा जी के रूप, गुण और सुंदरता का वर्णन किसी एक मुख से करने में तीनों लोकों में कोई सामर्थ्य नहीं रखता है। उनकी रूप माधुरी जगत को मोहने वाले श्री कृष्ण को भी मोहित करने वाली है। इसी कारण अनंत मुख से भी मैं उनका वर्णन नहीं कर सकता। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन श्री राधा जी के श्री चरणों के दर्शन होते हैं। उनके चरण कमलों की सुंदरता का वर्णन कर पाना भी किसी के लिए संभव नहीं है। राधा अष्टमी व्रत कैसे किया जाता है, आगे सुनिए। अन्य व्रतों की भांति इस दिन भी प्रातः सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि क्रियाओं से निवृत्त होकर श्री राधा जी का विधिवत पूजन करना चाहिए। इस दिन श्री राधा कृष्ण मंदिर में ध्वजा, पुष्पमाला, वस्त्र, पताका, तोरण, विभिन्न प्रकार के मिष्ठान एवं फलों से श्री राधा रानी की स्तुति करनी चाहिए। मंदिर में पांच रंगों से मंडप सजाएं, उनके भीतर षोडश दल के आकार का कमल यंत्र बनाएं। उस कमल के मध्य में दिव्य आसन पर श्री राधा कृष्ण की युगल मूर्ति पश्चिमाभिमुख होकर स्थापित करें। बंधु बांधवों सहित अपनी सामर्थ्य अनुसार पूजा की सामग्री लेकर भक्ति भाव से भगवान की स्तुति गाएं। दिन में हरि चर्चा में समय बिताएं तथा रात्रि को नाम संकीर्तन करें। बोल राधे रानी सरकार की जय। एक समय फलाहार करें, मंदिर में दीपदान करें। अब बता रही हूँ राधा अष्टमी व्रत का पुण्य फल क्या मिलता है। श्री राधा कृष्ण जिनके इष्ट मित्र देव हैं, उन्हें राधा अष्टमी का व्रत अवश्य करना चाहिए, क्योंकि यह व्रत श्रेष्ठ है। श्री राधा जी सर्व तीर्थमयी एवं ऐश्वर्यमयी हैं। उनके भक्तों के घर में सदा ही लक्ष्मी जी का वास रहता है। जो भक्त यह व्रत करते हैं उन साधकों के यहाँ सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मनुष्य को सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इस दिन राधा रानी से मांगी गई हर मुराद पूरी होती है। जो मनुष्य श्री राधा जी के नाम का मंत्र का स्मरण करता है, जाप करता है, वह धर्मार्थी बनता है। अधर्मी को धन की प्राप्ति होती है, मोक्षार्थी को मोक्ष मिलता है। राधा जी।